सिर्फ एक छोटे से कागज के ऊपर जिस भी लड़की का नाम इस मंत्र के साथ में आप लिख देंगे तो वह लड़की आपके प्यार में पागल हो जाएगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी और आपके बगैर एक मिनट भी नहीं रह पाएगी। आज मैं आप सभी को कागज पे नाम लिखकर एक ऐसा वशीकरण टोटका बतलाने जा रहा हूं जिसको करते करते ही आपका प्यार आपके मुट्ठी में हो जाएगा। जो स्त्रियां बात नहीं करती है वह स्त्रियां आपसे बात करने के तरफ उठेगी, मिलने को बेचैन हो जाएगी। क्या कैसे करना है आइए हम आपको बतलाते हैं। उसके पहले bihari love guru official channel पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मेरे प्रिय भक्तों, आपको सिर्फ एक सादे कागज़ का टुकड़ा लेना है जो कि इस प्रकार से होना चाहिए। फिर इसके ऊपर अपने प्यार का नाम लिखे, उस लड़की का नाम लिखे जिस लड़की को पटाना चाहते हैं, अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं। उस लड़की का नाम जैसे ही लिखिएगा, प्लस का चिन्ह देकर इसके ठीक नीचे एक छोटा सा मंत्र लिखिएगा जिससे कि इस लड़की के नाम के साथ में ये टोटका सिद्ध होगा। जैसे ही सिद्ध होगा अपना जादू दिखलाएगा, अपना चमत्कार दिखलाएगा, अपना असर दिखलाएगा। जैसे ही असर दिखलाएगा, चमत्कार दिखलाएगा, वो लड़की बेचैन होकर आपके बाहों में आ जाएगी और आपसे प्यार ही प्यार करना शुरू कर देगी। सबसे पहले मैं मंत्र लिखकर बतलाता हूँ, आप सब ध्यान से देखिएगा। उसके पहले मैं बतला दूं, मंत्र में बहुत ही शक्ति पावर होता है और आप सभी को पता ही होगा कि मंत्र का प्रयोग पूजा पाठ, वशीकरण, जादू टोना में किया जाता है और मंत्र बहुत ही सीधी होता है, बहुत ही शक्तिशाली होता है। ध्यान से देखिएगा मेरे प्रिय भक्तों, आप सभी को मैं बतलाने जा रहा हूँ। ओम क्लीम क्लीम स्वाहा, इस प्रकार से लिखना है इस मंत्र को। पहले आप लोग ध्यान से देखिएगा, ओम क्लीम क्लीम स्वाहा। फिर इतना जैसे ही कीजिएगा, इसके ठीक नीचे इस प्रकार से आप एक खंड बनाइएगा और इसमें आप अपना नाम लिख दीजिएगा। जैसे कि मैं नाम लिखा हूँ, आप अपना नाम लिखिएगा। इतना जैसे ही इस तरफ कीजिएगा, इधर आप पलटिएगा और इधर आप इस प्रकार से एक बड़ा स्वास्तिक का चिन्ह बना दीजिएगा, जैसे कि मैं बनाकर आपको दिखला रहा हूँ। इतना आप जैसे ही कीजिएगा, इस सादे कागज को अपने दाएं हथेली में रखिएगा, फिर अपने प्यार का ध्यान मन में कीजिएगा, उस लड़की का ध्यान अपने मन ही मन कीजिएगा जिस लड़की को अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, उस लड़की का चेहरा। फिर इस मंत्र को बोलिएगा, जैसे कि उसका चेहरा मन में बसा लिए हैं, फिर बोलिएगा प्यार करना, फिर बोलिएगा ओम क्लीम क्लीम स्वाहा, फिर अपना नाम बोलिएगा, फिर प्यार का नाम बोलिएगा और फिर बोलिएगा इस मंत्र को ओम क्लीम क्लीम स्वाहा, फिर अपना नाम स्वाहा के बाद में लीजिएगा। यानी कि इसी प्रकार से प्यार का नाम लेकर अपना नाम लेकर इस मंत्र को सिर्फ 108 बार जाप कीजिएगा। 108 बार ही जाप करना है। जैसे ही 108 बार पूरी खत्म हो जाए, इसको 2 से 3 भागों में इस प्रकार से मोड़ देंगे। फिर इसको लेकर किसी भी चौराहे पे जाकर फेंक देंगे। जैसे ही फेंक दीजिएगा, चमत्कार देखिएगा, लड़कियां आपके पीछे पागल हो जाएगी। जो प्यार आपसे बात नहीं करता था वो प्यार आपसे बात करने को तरस जाएगा, मिलने को बेचैन हो जाएगा और आपके बगैर तो अब एक मिनट भी नहीं रह पाएगा।